Hey folks, CA Pratik Neve this side from team MEPL. कैसे हो आप सब लोग? आशा करता हूँ कि बहुत बढ़िया हो, बेहतर हो, आपकी प्रिपरेशन बहुत ही अच्छे से चल रही है। तो दोस्तों ये वीडियो एकदम एंड तक देखना। आपने अगर अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया है तो subscribe to the channel, hit the bell icon ताकि आपका कोई भी ऐसा इंपॉर्टेंट वीडियो मिस ना हो। बट सर, इस वीडियो में आप क्या डिस्कस करने वाले हो? एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज डिस्कस करने वाले दोस्तों, जैसे आप यहाँ पे देख पा रहे हो, we are going to discuss how to cover your subject of taxation at CS executive. Yes, ये आपका लास्ट लैप चल रहा है। ओके, आपका जस्ट एक से डेढ़ महीना बचा है एग्जाम के लिए। To be very specific, 45 to 50 days are you know remaining for exam. तो इसमें हम अच्छे से बहुत जम के पढ़ाई कैसे करें टैक्स की और हमारी स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए टैक्स सब्जेक्ट को लेके, ये हम डिस्कस करने वाले हैं आज के इस वीडियो में। तो दोस्तों जैसे आप देख पा रहे हो, आपने पहले क्या करना चाहिए, आपने पहले ए टू जेड क्लासेस देखे हैं क्या, ये इंपॉर्टेंट है। If you have watched A to Z classes, हर एक क्लास आपका टैक्स का देख के हुआ है तो बहुत बढ़िया है, बेहतर है। जैसे मैं आपको क्लास में हमेशा बोलता हूँ, आपको दो नोटबुक मेंटेन करने चाहिए, provisions and concepts notebook and sums notebook. तो दोस्तों आई एम क्वाइट श्योर आपका वो 100% हुआ है, that is 100% you have completed watching, uh, all the video lectures that we have done and you have also maintained notebooks. Okay, इसमें से कुछ भी नहीं हुआ है तो first go ahead and do that, वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है इस समय। ओके, वो आप करोगे ना तो गाइस बिलीव मी आपका 70% of the work is done. Okay, then उसके बाद आपको क्या करना है, तो प्लीज मेक श्योर कि this gets completed at least by fifteenth of November. Okay, I am quite sure ये आपका हुआ ही है। अगर नहीं हुआ है तो भी डोंट वरी, जितना बचा है okay divided by number of days, उतना करके जितने घंटे हर एक दिन के लेक्चर्स बचे हैं वो देखना स्टार्ट करो दोस्तों। With guarantee I am saying 15 November तक आपका हो भी जाएगा तो भी you have a nice nice opportunity to go ahead and do your syllabus well. Okay, चलो मान के चलते हैं वर्स्ट केस सिनारियो आपके 60 आवर्स पेंडिंग है वीडियो लेक्चर्स देखने के, तो no problem, 60 hours divided by 15 days भी हमने किया तो भी 4 आवर्स पर डे के हिसाब से आपको सेशंस देखने हैं, राइट। एंड दोस्तों अभी आप दिवाली दशहरा सब भूल जाओ, दशहरा तो हो ही गया, दिवाली एंड सब फेस्टिवल्स भूल जाओ, अब 100% आपका फोकस पढ़ाई पे होना चाहिए, राइट। तो फॉर एग्जाम्पल मैंने बोला तो सपोज 4 आवर्स पर डे उतने से लेक्चर्स देख के आपके प्रोविजंस, कॉन्सेप्ट, सम्स, नोटबुक सब मेंटेन हो जाएगा और वीडियोस भी देख के हो जाएंगे। तो guys you will feel comfortable after that. उसके बाद आपको क्या करना है, आप सबके ऑलरेडी सपोज सब लेक्चर्स देख के हुए हैं, सब कुछ अच्छे से हुआ है, तो best. Now you have to just keep on revising the things. Okay, revision में क्या करना है सर एग्जैक्टली? आपको सेल्फ स्टडी करना है। You have to keep on reading your provisions and concepts notebook. Okay, एक स्टेज ऐसी आनी चाहिए, एक स्टेज ऐसी आनी चाहिए कि बिना प्रोविजंस कॉन्सेप्ट्स के नोटबुक देखे हुए हमें फटाफट रिवीजन हो रही है। जैसे एग्जाम्पल बताता हूं आपको, पीजीबीपी। पीजीबीपी में क्या करना है, पी एंड एल दिया होता है, यस पी एंड एल दिया हो, हुआ होता है, एनपी से स्टार्ट करना है, ऐड क्या क्या करना है, यस आ, वो पर्सनल एक्सपेंसेस ऐड करने हैं, इनकम टैक्स ऐड करना है, provision for bad debts add करने हैं, आ, उसके बाद ऐसा आप सोचते रहोगे, राइट। कुछ पॉइंट आपको नहीं रिकलेक्ट हो रहा है, open the notebook, recollect that point. But ऐसे आपके मल्टीपल रिविजन्स चलते रहने चाहिए क्रिटिकल टॉपिक्स के। ओके, एक स्टेज ऐसा आएगा आपका कि you will be recall everything without opening notebook. Okay, so if you are not able to recollect particular point then refer sum for that, वो आपको पॉइंट भी याद हो जाएगा। ओके, तो ये सब मैंने आपके लिए एक लाइन ऑफ एक्शन बनाया है टैक्स सब्जेक्ट के लिए, तो आप please go through this in detail. Okay, <clears throat> अगर एक आपको क्रिटिकल पॉइंट मिल गया किसी सम में तो आप उसको टॉप मार्जिन में लिखना। जैसे टॉप मार्जिन में लिखोगे आपको वो फिर से एंटायर सम देखने की जरूरत नहीं है, वो सिर्फ क्रिटिकल पॉइंट्स रिवाइज करते जाना। Okay, each revision, each revision time taken should keep on going down. मतलब आपने जब फर्स्ट टाइम रिवाइज किया तो पीजीबीपी करने में आपको सपोज लगे 3 घंटे, तो नेक्स्ट टाइम जब रिवीजन करोगे पीजीबीपी टॉपिक की तो it should come down to 1 hour, next time half hour, next time 15 minutes. उसके बाद देखने की भी जरूरत नहीं है पीजीबीपी टॉपिक। गेटिंग it? बैठे बैठे सब कुछ रिवाइज हो रहा है। इस वे से दोस्तों, you know revision time taken should keep on going down. Then compulsorily watch the mission series. हमने मिशन सीरीज लेके रखी है, यूट्यूब चैनल पे है, अगर आपने अभी तक देखी नहीं है तो go ahead and watch mission series. उसके यू नो, uh, प्लेलिस्ट के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में दे देते हैं, यहाँ पे check that. Okay, then friends अगर कुछ क्रिटिकल पॉइंट्स है जो आपको याद रखने हैं एंड आपको याद नहीं हो रहे तो आप क्या करोगे? Do them at the golden hours of the day. Golden hours of the day मतलब आपको पता है कि यू आर नाइट आउल और you are a morning bird. If you are a morning bird, आपको यू नो सुबह सुबह उठ के वी आवर्स ऑफ मॉर्निंग जो होते हैं, मतलब सुबह 5 से लेके 7, जब, जब एकदम शांत होता है एनवायरनमेंट, तब आपको अगर सब कुछ याद होता है तो आप उस टाइम में उठकर चीजें करना, राइट। या फिर आपको सब सोने के बाद रात में 12 बजे से 2 बजे तक सपोज अच्छे से याद होता है तो do it at that point, okay. तो आप क्या करोगे, आप फिल्टर आउट करोगे कि वो ऐसे कौन से पॉइंट्स है जो मुझे याद नहीं हो रहे बट इंपॉर्टेंट है एग्जाम पर्सपेक्टिव से, तो आप वो फिल्टर आउट करके golden hours of the day पे वो पॉइंट्स आप करना। Okay, I am sure this will help you. Okay, एक पॉइंट ऐसा आना चाहिए where there is no need to open any notebook. हमें उसी मुकाम तक पहुंचना है कि बैठे-बैठे एंटायर सब्जेक्ट मेरा रिवाइज हो पा रहा है खुद से मेरे दिमाग में। जैसे section 15 of CGST act, assessable value shall be transaction value, ठीक है। Transaction value means what? Price actually paid और payable for supply of goods और सर्विसेज और both. Okay, where supplier and recipient of supply is not related to each other and price is sole consideration. इसमें 5 इंक्लूजन्स थे, 2 एक्सक्लूजन्स है। तो यस, हो गया रिवाइज, बुक ओपन करने की भी जरूरत नहीं पड़ी। Getting my point? तो इस मुकाम तक आप आने चाहिए कि नोटबुक ओपन करने की जरूरत नहीं है। जो क्रिटिकल पॉइंट्स है हर एक टॉपिक के वो आपको बैठे-बैठे आ रहे हैं और ऑफकोर्स आपने ऑलरेडी उसके सम्स ऑलरेडी देखे हुए हैं, अच्छे से प्रेजेंट किए हुए हैं। Okay, and then you should make one day before exam plan. ये one day before exam plan क्या है उसके पास हम अभी जाने वाले हैं, बट उसके पहले बताता हूँ इन शॉर्ट यू आर पी ये आपको फॉलो करना है। आपको देखना है हर एक टॉपिक का क्या आपको अंडरस्टैंडिंग हुआ है। You have to ask yourself that. Okay, then you have to uh, ask yourself क्या वो टॉपिक मुझे रिटेन हो रहा है। जो मैंने अभी आपको बोला बैठे-बैठे आपको हर पॉइंट याद आना चाहिए, वो रिटेन बोल रहा हूं मैं। एंड पी मतलब प्रेजेंटेशन, क्या उसका प्रेजेंटेशन मुझे अच्छे से पता है।
For example PGBP, for example salary. Do I know that if I have to calculate income from salary तो मुझे क्या करना है? Computation of income from salaries, particulars, amount rupees, amount rupees, line अच्छे से खींचने हैं, A point, B point, C point, जो फिगर्स फुल्ली टैक्सेबल है सेकंड अमाउंट कॉलम में लेने हैं, जिसके लिए एग्जम्पशन मिलता है फर्स्ट कॉलम में लेना है, माइनस एग्जम्प्टेड फिगर लेनी है, टैक्सेबल फिगर सेकंड कॉलम में लेनी है, फिर सेकंड कॉलम की टोटल लेनी है, ग्रॉस टैक्सेबल सैलरी आएगी, माइनस डिडक्शंस ऑफ सेक्शन 16 करने हैं, 1 A standard deduction, 2 entertainment allowance, 3 profession tax, तब मेरा आएगा इनकम फ्रॉम सैलरी। ओके, तो क्या अच्छे से मैं प्रेजेंटेशन, अ, के साथ वाकिफ हूँ? ओके, कौन-कौन से नोट्स लिखने हैं पर्टिकुलर पॉइंट में, क्या मुझे वो क्लिक होता है? क्या मैंने हर एक टॉपिक का you know एक एक क्वेश्चन प्रेजेंट करके देखा है, या आप खुद से पूछना। And get prepared with all this points. If you prepare well, if your URP is in place, understanding, retention and presentation of every topic is in place, दोस्तों no one can stop you from getting all India rank. Okay, then one day before exam क्या करना है? बहुत से स्टूडेंट्स यहाँ पे मतलब गलती करते हैं, वो वन डे बिफोर एग्जाम क्या करना है उसका प्लानिंग पहले से अच्छे से नहीं करते। अगर इसका प्लानिंग पहले से अच्छे से नहीं किया तो आप लास्ट मोमेंट पैनिक हो जाओगे। तो आपको वन डे बिफोर एग्जाम का प्लानिंग बहुत ही पहले से करके रखना है। मतलब आपको लगभग ऐसे समझ लो नवंबर थर्टीएथ तक आपका प्लानिंग क्लियर होना चाहिए कि वन डे बिफोर एग्जाम मुझे क्या करना चाहिए। कब तक आपका प्लान क्लियर होना चाहिए? थर्टीएथ नवंबर 2024 तक आपका ये प्लान क्लियर होना चाहिए कि वन डे बिफोर एग्जाम मैं वो 600 मिनट जो पढ़ूँगा, 10 घंटे में जो पढ़ूँगा one day before exam, you know उसमें मैं क्या-क्या पढ़ूँगा या पढ़ूँगी, ये प्लान आपके पास प्रिपेयर्ड होना चाहिए। तो मैंने क्या किया है, आपको एक फॉर्मेट देने की कोशिश की है for your income tax and GST. Readymade आपको फॉर्मेट देने की कोशिश की है, तो you know you can follow this easily. I will tell you, इसका डेमो देता हूं मैं, ये फॉलो कब करना चाहिए, आपके मेन एग्जाम के एक दिन पहले। ओके, क्या करोगे, अभी कल आपकी एग्जाम है, आज आप वैल्यू ऑफ सप्लाई रिवाइज करोगे, starting with value of supply revision start करोगे। ओके, तो वैल्यू ऑफ सप्लाई लगभग 15 मिनट्स में हो जाएगा। यस, उसके आप, उससे आपके 5 मार्क्स सुनिश्चित हो गए।
उसके बाद प्लेस ऑफ सप्लाई को नेक्स्ट 15 मिनट्स लगे, उस, उस समय तक आपके 10 मार्क्स सुनिश्चित हो गए। गेटिंग इट? इस वे से आप मार्क्स कलेक्ट करते जाओ, जैसे मिनट्स आगे बढ़ते जाएँगे आप मार्क्स कलेक्ट करते जाओ। ये जो सीक्वेंस दिया है ये सीक्वेंस है इंपॉर्टेंस वाला सीक्वेंस, मतलब most important topic to least important topic, ये सीक्वेंस आपको दिया है। ओके, तो आप इस सीक्वेंस से पढ़ना वन डे बिफोर एग्जाम, ये जो एक्सपेक्टेड टाइम है ये हर एक स्टूडेंट के लिए अलग-अलग हो सकता है, depending on your strength, weakness, opportunity, threat. मतलब एक स्टूडेंट को लग सकता है कि वैल्यू ऑफ सप्लाई तो मेरा 5 मिनट में हो जाएगा, तो ठीक है इसके सामने आप 5 डालो। ओके, एक को लग सकता है नहीं 20 मिनट लगेंगे, तो आप उसके सामने 20 डालो। बट ये एक आपका प्लान आप रेडी रखना और ये इंश्योर करना कि उसकी टोटल जो है मिनट्स की टोटल वो 600 से आगे नहीं जानी चाहिए, क्योंकि मैक्सिमम आपके पास, अ, 10 घंटे है एक, अ, दिन पहले एग्जाम के। Getting my point? And of course marks की टोटल अबाउट 100 आएगी। Most important to least important, इसमें आप अरेंज करके एक दिन पहले फटाफट रिवाइज करते जाओगे। यूजुअली क्या होता है, स्टूडेंट्स एकदम कंफ्यूज होते हैं कि एक दिन पहले क्या करना है, वो एकदम इनकम की डेफिनेशन से स्टार्ट करते पढ़ना। ये पॉसिबल ही नहीं है आपको कि एक दिन पहले आप 100% सिलेबस रिवाइज करो। क्या करना है आपको, most important to least important. तो टैक्स के लिए I have given you spoon feeding, आप ये 21 टॉपिक्स का सीक्वेंस फॉलो करना। Okay, you will, uh, get through, you will feel confident for giving the exam. Getting my point? तो दोस्तों मतलब आपको एकदम क्या टाइमर लेके बैठना है? नहीं, वैसे नहीं करना है आपको। आपने पढ़ना चालू किया, आपका वैल्यू ऑफ सप्लाई हो गया रिवाइज, प्लेस ऑफ सप्लाई हो गया, ओके, टाइम ऑफ सप्लाई हो गया रिवाइज, कॉम्पोजिशन लेवाई हो गया रिवाइज। अभी आपको लग रहा है मैं ब्रेक लूं, अभी जस्ट देख लो, हाँ चलो मैं कितना, मैं ठीक है, अ, 75 मिनट्स पढ़ा हूँ, ठीक है, बट मेरे इतने मार्क्स कवर तो हो गए हैं, थोड़ा सा टाइम आगे पीछे हुआ तो भी चलेगा, इट इज एब्सोल्युटली एक्सेप्टेबल, क्योंकि हमने क्या किया है, most important to least important से गए हैं। तो एट द मोस्ट आपको टाइम सफिशिएंट नहीं हुआ तो भी टेंशन की बात नहीं है। क्या रिवाइज करना छूटेगा एक दिन पहले, that will be least important only. Most important तो आपने ऑलरेडी कवर कर चुके, कर चुका होगा, इजंट इट? मोस्ट इंपॉर्टेंट आप कवर कर चुके होंगे, राइट गाइस? तो दोस्तों आशा करता हूं कि ये आपको स्ट्रेटेजी अच्छी लगी है, इससे आपको मोटिवेशन मिला है। You will stay on your path, right? Don't deviate from your path. मैं हमेशा बोलता हूं कि डेली आपको कुछ छलांग लगाने की या डेली आपको मैराथन दौड़ने की या टी ट्वेंटी मैच खेलने की जरूरत नहीं है।
One step at a time, one step at a time, my dear friends. Goal is important, but right now more important is process for achieving that goal. So currently make your process itself the goal. So automatically you will give the exam systematically and get amazing results on coming 25th February 2025. I wish you all the very best. I wish you all the success in your life. Happy studying. May God bless you. कोई भी डाउट्स है प्लान में तो प्लीज कमेंट में लिखना। Do like the video and do share this video to maximum of your friends जिनका लाइफ कंफर्टेबल होना चाहिए ऐसे आपको लगता है। Thank you so much. See you in the next session. Till then, keep studying, keep smiling. Bye bye.